आपका वोट आपकी ताकत वोट जरूर डाले इलेक्शन से जुड़ी हर खबर तक एप पर डाउनलोड कीजिए तक एप राजधानी समेत पुरेदेश में अब कोरोना की रफ्तार काफी धीमी पड़ चुकी है लगभग सभी राज्यों ने स्कूल कॉलेज और तमाम चीजों पर लगाई गई पाबंदियों को हटा लिया है दिल्ली में भी नाइट कर्फ्यू को छोड़कर लगभग सभी पाबंद को वापस ले लिया गया है ऐसे में सवाल यह है कि क्या कोरोना की तीसरी लहर खत्म हो चुकी है इसके लिए सबसे पहले नजर डालते हैं पुरेदेश में कोरोना के आखडों पर बता दें कि बीते 24 घंटों में देश में 44,887 नए के सामने आए हैं तो वहीं 1,17,591 मरीज इसके अलावा पुरे हिंदुस्तान का डेली पॉजिटिविटी रेट 3.17 फीस दी जबकि वीकली पॉजिटिविटी रेट 4.46 फीस दी हो गया है यह आखड़े इसलिए रहत देने वाले हैं क्योंकि तीसरी लहर का पीक आने के बाद पहली बार 45,000 से कम मामले पुरेदेश में दर्ज किये गए हैं इससे पहले 3 जनवरी को 37,389 नए मामले सामने आए थे तो वहीं 20 जनवरी को पीक पर 3,47,000 केस एक दिन में आए थे तो वहीं बात की जाए दिल्ली में कोरोना की तीसरी लहर खत्म होने की तो बता दी कि दिल्ली में बीते 24 घंटों में 804 नए मामल सामने आए हैं इसके अलावा दिल्ली का डेली पॉजिटिविटी रेट घट कर 1,50 फीजदी हो चुका है इसके अलावा बीते 24 घंटों में 1197 मरीज दिल्ली में कोरोना से ठीक हुए हैं जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली में 30 लहर के पीक ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दि और पॉजिटिविटी रेट भी 30 फीजदी पार चला गया था लेकिन अब जो आंकड़े आ रहे हैं वो सुकून देने वाले जरूर हैं लेकिन ओमीक्रोन के खत्रे के बीच डबलू एचो यानि विश्व स्वास्त संगठन ने चेतामनी जारी की है डबलू एचो की चीफ स सौम्या सौमिनाथन से ब्लूमबर्ग ने बाचीत में जब सवाल पूछा कि क्या कोरोना महामारी का अंत हो गया है तो उन्हों ने कहा इसका जवाब फिलहाल किसी के पास नहीं है महामारी खत्म होने की अफवाहों पर भरोसा करके सतर्क रहना छोड़ देना हमारी तक हम बहतर इस्तिथी में आ जाएंगे कोरोना की नए वैरियंस बनने की पूरी संभावना है क्योंकि लोगों में ये वाइरस पहलता ही चला जा रहा है तो इसका मतलब ये कि कोरोना की मामले पहले से कम होने का मतलब ये नहीं है कि कोरोना खत्म हो गया है सावधानी की झालिटा